नमस्कार, Lead India News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। एक दुखद खबर है, वरिष्ठ पत्रकार kamal khan का दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया है। kamal khan NDTV के उत्तर प्रदेश ब्यूरो में कार्यकारी संपादक थे। वो लखनऊ के बटलर पैलेस कॉलोनी में रहते थे। रात को वो अपने काम पर रूटीन की तरह ही गए थे, लेकिन किसी को अंदाज़ा नहीं था कि सुबह वो नहीं लौटेंगे। kamal khan करीबन 30 सालों से पत्रकारिता कर रहे थे और 22 साल से एनडीटीवी में थे। kamal khan की रिपोर्टिंग में एक अलग ही बात थी, उनका एक अलग अंदाज था। उनके जाने से जो एक जगह खाली हुई है उसकी भरपाई करना मुश्किल है। कई बार kamal khan रिपोर्टिंग में शेर और कविताओं का प्रयोग करते थे। हमेशा उनकी जो पीटीसी थी उसका एंडिंग किसी ना किसी गाने या शेर व शायरी से होता था। मुझे याद है जब कल्याण सिंह ने भाजपा छोड़कर अपनी अलग पार्टी बनाई तो उस दिन उन्होंने अपने पीटीसी के एंड में कहा था, था जब भी जी चाहे नई दुनिया बसा लेते हैं लोग, एक चेहरे पर कई चेहरे लगा लेते हैं लोग। ये उनका अंदाज था एक बात को कन्वे करने का कि कल्याण सिंह ने नई दुनिया बसा ली है। और एक खास बात और, जितना बड़ा kamal khan का नाम था, काम था, उतना ही बड़ा उनका दिल भी था। ये लाइन उन्हें उनके कलीग एक पत्रकार हैं संजोग वाल्टर, उन्होंने दी थी। उन्होंने कहा कि आज का दिन तो इस गाने से मिलता जुलता है और उन्होंने उसे अडॉप्ट किया। यही अंदाज उनकी रिपोर्टिंग में एक वजन पैदा करता था और उन्हें इतना सरल बनाता था कि जटिल से जटिल बात को लोगों के जहन में बहुत आसानी से वो बैठा पाते थे। अपने काम के लिए उन्हें गणेश शंकर विद्यार्थी और रामनाथ गोयनका पुरस्कार भी मिला था। उनकी रिपोर्टिंग बहुत कसी हुई होती थी। रीजनल मीडिया में उनका बहुत बड़ा नाम था, जो स्टूडियो में कैद नहीं था बल्कि वो सर्दी गर्मी में फील्ड की खाक छानता था और कमाल की रिपोर्ट लाता था। उनके जाने से निश्चित ही पत्रकारिता जगत को एक बड़ा धक्का लगा है। Lead India उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता है।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को Subscribe करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।